आज का हमारा टॉपिक है लीफ एपसीशन लीफ एपसीशन का मतलब क्या होता है लीफ का गिर जाना लीफ एपसीशन, the natural process of falling of leaves from plant without causing any injury to the leaving tissues मतलब कि ये एक ऐसा natural process है जिसमें की leaves जो है वो plant से अलग हो जाती है अब अगर जाते हैं तो वो plant को कोई injury नहीं करते है अगर वो इसको damage कर रहे है प्लांट को ये इंजरी कोज कर रहे है तो उसे हम leaf abscission नहीं कहेंगे means, leaves are falling from the plant without causing any injury to the leaving tissues what is the meaning of abscission? abscission का meaning ही क्या होता है? act of cutting of cutting क्या हुरा है? leaves की cutting हो हुरा है so abscission means act of cutting of now this leaf abscission ये भी different plants के अंदर different types का होता है यासी कि कि अगर हम decidious trees या फिर shrubs की बाहत करें जो कि तो deciduous trees और shrubbs इनके अदर क्या होते है कि ये seasonal plants है या आपने क्या होगा कि जब autumn का season आता है तो autumn में क्या होते है कि leaves जो है हो वो सारे कि सारे गिर जाते हैं और plants बिल्कुल क्या भोई भी अब है तो खृष सभशण वह भी आप जो है और फूल हो जाते हैं लेकिन अीजएर्स जन की वगजे सभीक उस प्लांट की बात करें तो evergreen plants का अंदर की अपसीशन हो यह डिप्सेशन हो यह रिखते हैं जिनकी एंगे जर बिख्या जाती है जिनकी अज़ह जाती है वो लीव जो है उनके जंगा पर नए लीव जो हो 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 प्रफु तो यह जह जो है अपसीशन अफल अफल यह अप से इंदर के अप एवर्ग्रीन प्लांट्स के अंदर ग्रेजुली यह प्रोसेस चलता रहता है अप्सीशन का ओल्डर लीज फॉल एंड न्यू वन्स ग्रो तो प्रोसेस अफ लीफ अप्सीशन दिस इंक्लूद्स मैनी फिजिकल और बायोकेमिकल चेंजिस रेगुलेटिड बाय प्लांट होर लीफ जो है वह एप्साइस हो जाते हैं गिर जाते हैं अब सोचो के भी बहुत सारे होल्मों के नाम ले दियैं इनका रोल क्या है तो जैसे-जैसे leaf जो है वो mature होते है यानि कि plant की जो leaf है वो mature हो रही है वो senescence के अंडर को करे है senescence का मतलब क्या होता है deterioration with age मतलब अब वो जो leaf है वो बुड़ी हो चुकी है तो क्या होगा कि leaf के अंदर जो oxyn का level है ना oxyn जो एक plant hormone है उसका level जो है वो decrease हो जाएगा अब उसका oxyn का level decrease होने की वज़े से abscissic acid और ethylene का level जो है increase हो जाएगा leaf के अंदर oxyn जो है oxyn का काम होता है कि वो senescence नहीं होने देता मतलब वो plant की leaf को बुढ़ा नहीं होने देता और अगर leaf बुढ़ी नहीं होगी वो senescence के अंडर को नहीं करेगी तो leaf जो है वो abscise नहीं करेगी वाइल जो ethylene और abscissic acid है उनका काम होता है abscission को promote करना abscissic acid और ethylene promotes abscission means अगर इन दोनों के amount जो है वो जादा हो जाती है leaf के अंदर है किसी भी organ के अंदर तो वो abscission को promote करेंगे ठीक है तो यह हमने तीन hormones के बारे हम पढ़े लेकिन हम पांचो hormones का role देखेंगे leaf abscission के अंदर so दी जादा hormones सबसे पहले देख लेते हैं auxin तो auxin के बारे में हमने पढ़ लिया कि out of the leaf via pitiole मतलब अब जो है leaf mature हो गया है अगर तो क्या होता है कि जो leaf के अंदर जो auxin के मांट प्रेजन है न वो auxin जो है वो directly धीरे-धीरे से वो क्या होता है कि leaf के बाहर stem के अंदर तक आने लगता है leaf से वो stem के तरफ ट्रांस्पोर्ट होने लगता है pitiole के थ्रू तो auxin ट्रांस्पोर्ट इड स्टिली आउट अफ द लीव विया pitiole to the stem so this is the auxin roll next are the cytokine and gibberline so cytokine and gibberline these both inhibits abscission means if these two hormones are present अगर यह दो hormones present है तो यह inhibition को sorry abscission को inhibit करते हैं यह लोग कहेंगे कि नहीं हमें नहीं करने देना है abscission को जबकि अगर हम abscissic acid or uthylin के बात करें जो मैंने पहले भी बताया यह दोनों जो है वो abscission को promote करते हैं यह दोनों ऐसे hormones जो कहते हैं कि leaf को गिरने दो लेकिन cytokine and gibberline कहते हैं जो हम गिरने नहीं देंगे और जो हम पता है कि growing parts of the plant पर हमें नीड होता है जहां पर हमें energy requirement होते हैं वह किस से पूरी होती है तो जो है उसको ट्रांसपोर्ट होतना पड़ता है to the growing parts of the plant तो अब oxygen जो है वो जैसे जैसे leaf mature होती है तो plant कहता है कि यह leaf बूरी हो चुकी है इसका कोई काम नहीं रहा है तो इधर से अपना oxygen खींच लो और जो growing parts है प्लांट के जहां पर oxygen की requirement जादा है वहां पर लेया oxygen को तो अब क्या होता है कि oxygen की amount जो है वो leaf के अंदर कम हो गया और वो stem से growing parts पर या फिर जहां पर भी requirement है वहां पर ट्रांसफर हो रहा है यानि कि हाथ है लीव को गिनाने में तो एपसीस से कैसे तो रिथायलीन जो है वो इसको लीव को एपसीशन के लिए प्रमोट करेंगे नाव इस साइटो काइन और गिबरलीन इस आर प्रेजेंट पार्ट्स और प्लांट यहां पर कम होगा अब जैसे कम होगा प्लांट कहेंगा कि चलो थोड़ देर करें तो रहने दो तो वो क्या करता है कि साइटो काइनिन और को ट्रांसफर करता है ऑपैस्यित का इपक। कहते हैं कि नहीं मैं तुम कितने ही आ जाओ साइटोकाइनिन और गिबरलिन लेकिन मैं तो लीफ को गिरा कर ही रहूंगा तो इस तरहां से यह एपसीशन हो जाता है और यह है इन पांच होर्मोन्स का रोल इस प्रोसेजर के अंदर अब बात आती है कि अभी यह पांच होर्मो तो मैं आपको बताती हूं कि इसको याद कैसे करना है देखो जिन का जो रोल है अब पूरी की पूरी जो लीफ अपसीशन है उसमें मेरी होर्मोन है ऑक्जिन यानि की एर तो जो है उसको तो आप बहुत इजीली याद कर सकते हो आप सबको याद रहे गा ही मुझे पता है क का रोल ही different है सारा का सारा जो leaf abscission है वो टिका ही oxyn के उपर हुआ है तो oxyn तो आपको याद रहेगा ही कि oxyn जो है वो senescence को delay कर रहा है abscission को delay कर रहा है वो नहीं चाहता कि plant जो है वो गिर है वो बहुत एक अच्छा hormone है ठीक है इसके बाद साइटोकानेन και गिबरलिन जो की एबसेशन को इन्हिबिट कर रहे हैं ये कब प्रोड्यूर्च हो रहे हैं जब इस लीफ के अंदर अगजिन की अमाउंट कम हो गए है तो अब यह जो साइटो कानिन और गिबरलीन है और साइटो कानिन यहां पर ट्रांसफर होता है और यह यहां पर आकर लीफ को बोलते हैं कि तू टेंशन ना ले मैं गिबरलीन हूँ मैं गबर जैसा हूँ और मैं गबर जैसा हूँ देखता हूँ कौन इस लीफ को गिरने गबर जैसी वाडी है और साइटो जैसा दिमाग है तो हम देखते हैं हमें कौन गिराएगा इस लीव को लेकिन अभी यहां पर जो एपसिसिक एसिड है वो कहता है कि भाई माना गिबरलिन तो गबर जैसा है लेकिन मेरे पास भी एब्स है मैं अभी तुछे कम नहीं हूं तो क्यों टैसे कहता है कि मेरे पास भी एब्स हैं देखता हूं क्वों तो आप सबको बता है ये फ्रूट राइपनिंग हुर्मोन है यह जलड़ी जल्से पका देता है चीजों को और इसी तना से अब यह लीव को भी करेगा ये उसको कि तू जल्दी से गिर Ignac reduce तो अपसिसिक ऐसिट कहता है कि मेरे पास भी इथाइलीन है देखता हूँ कौनसा गबर इस लीफ को गिरने से रोकता है तो I hope इस फोटे से स्टोरी से आपको यह सब समझ आ जाएंगे आप इनको याद कर पाएंगे इसली जो बाहुआवट वेस्टिंग टाम चलो थोड़ा और आगे चलते हैं इसके बाद इस लिफ अब्सेशन के अंदर जो मेन थियूरी आती है वो आती है ओग्जिन ग्रेडियन हाइपोथिस Oxine Gradient Hypothesis According to this hypothesis It is not the presence or absence of Oxine But the relative concentration of Oxine On two sides of abscission zone Which controls abscission जो Oxine Gradient Hypothesis है वो यह कहती है कि यह सिर्फ Oxine की presence या absence नहीं है कि Oxine hormone है वो पूरी तरह से present है या पूरी तरह से absent है नहीं इस चीज़ पर dependent नहीं करता कि लीफ Assides होगी या नहीं होगी बलकि यह depends करता है की Oxine जो है वो कितना present है प्लांट की दोनों साइट से Oxine कितना present है यह सिटेम है इधर से यह लीफ Attached है तो यह depends करता है कि Oxine जादा कहां पर present है Oxine की Concentration पर depend करता है ना कि इस बात पर की Oxine oxygen present है या नहीं है present तो है ही लेकिन इस बात पर depend कर रहा है कि कितना present है so it is not the presence or absence of oxygen but the concentration of oxygen on two side of abscission zone which controls abscission so this is the main theory which is followed in regard of leave abscission अब इसको अप explain कैसे करोगे भाई समझना कैसे है भाम इसे so if the amount of oxygen is more on leaf than stem it will delay abscission oxygen हमने पढ़िए इसका काम ही क्या है ये abscission नहीं होने देगा ये abscission को delay करेगा कि बाद में होना अभी नहीं होना लेकिन अगर oxygen के amount leaf पर जादा है तब ही तो वो leaf के abscission को delay कर सकते है ना stem से comparison में leaf की जो amount है oxygen की वो leaf में जादा होने चाहिए लेकिन जैसे जैसे plant mature होता है oxygen is transported to the growing parts of the plant and so the leaf undergoes a senescence and amount of oxygen in the leaf decreases and hence the leaf will abscise जैसे जैसे plant mature होता है oxygen जो है उसकी concentration उसकी जादा होती है वो गम हो जाती है लीफ के अंदर इसकी वज़े से लीफ जो है वो abscise कर जाता है क्योंकि अब लीफ के अंदर oxygen के amount कम होगे लेकिन stem के अंदर जाता होगी है stem के अंदर क्योंकि oxygen के amount जाता होगे तब लीफ के गिर जाएगा लीफ के अंदर कम है लीफ किर जाएगा ठीक है so this was leaf abscision अब देख लेकिने पूरा प्रोसीजर कैसा है भई तो process of leaf abscision first of all we have formation of abscision zone मतलब कि अभी leaf को गिरना है तो पहले से ही leaf जो है जो plant है वो त्यारी कर लेता है कि leaf गिरे लेकिन मेरे को damage नहीं होना चाहिए मेरी stem को damage नहीं होना चाहिए तो stem और leaf के बीच में जो pitiole होता है वहाँ पर एक abscision zone फोम होगाता है this zone forms across pitiole's base from where the leaf is going to abscise this is the abscision zone मितलब यह वो zone है जहां से leaf गिरेगा the concentration of oxygen starts decreasing increasing the amount of abscissic accident ethylene in the abscision zone इस abscision zone के अंदर जो cell के size है वो reduce होने लगते है और यहाँ पर lignin और subrin का deposition होने लगता है अब हमें पता है कि जो lignin और subrin है वो dead parts of the plant form करते हैं जहां पर से भी कहीं से भी अगर plant को गिरना होता है तो वो अपने उपर एक लेयर सी बना लेता है lignin और subrin की ठीक है तो abscission zone में क्या होता है कि cells का size कम होने लगता है और lignin और subrin जो है वो deposit होने लगते है abscission zone के अंडर भी दो लेयर फिर्म होता है two layers forms in abscission zone one is protective layer and other one is separation layer protective layer which will protect the plant from further injury and separation layer which will help the plant help the leaf to separate from the plant so this was the formation of abscission zone now the next one is the separation of abscission layer this is the second part in the process of leaf abscission now abscission zone form हो चुका है अब क्या होगा लीफ जो abscission zone है वहां से leaf separate होगा कैसे separate होगा कि leaf के अंदर क्या present होता है middle lamella present होता है middle lamella से ही तो ये leaf connected होती है ये पूरा का पूरा क्या है middle lamella है तो middle lamella में क्या होता है middle lamella जो है उसके अंदर calcium और pectate present होता है middle lamilla के अंदर अब यह जो पैक्टेट होता है ये एक cement जैसा structure होता है और यह इसका main काम क्या होता है कि यह cell wall को आपस में चिपकनेंट देता हो शेप को maintain करके रखता है तो अब यह जो पैक्टेट है यह convert होता है pectic acid में with time as the abscission layer forms तो pectic convert होता है प्रोसीजर की वजए से जो मिडल लैमिला है वो डिसॉल्व हो जाएगी तो जो अगर डिसॉल्व हो जाएगी तो जो अबसमें सेपरेट हो जाएंगे अब देखो यह जो जो मिडल लैमिला है इसके बाद यह ऐसी हो जाएगी और है अगर इन वाटर में सोलीबल एक पॉइंट आएगा कि यह जो यह इदर साथ लीफ रेजंट है और यह क्या है स्टेम वाला पार्ट है तो एक पाइम ऐसा आ जाएगा कि यह जो मिडल मिला है यह पिटियॉल जो है यह सिर्फ स्टेम से वस्कुलर बंडल्स के थ्रू अटाज़ रहेगा सिर्फ वस्कुलर इसके थ्रू इस पिटियॉल विल रिमेन अटाइच्ड टू दू ब्ल्स की वस्कुलर बंडल्स वस्कुलर अलिमेंट बट अब वस्कुलर ऐलमेंट के थ्रू भी यह कितने देर तक इसके अटाज़ रहेगा यह तो खुद के वेट से ही गिर जाएगा यह फिर हवा चलेग तब भी गर जाएगा तो इस तरहां से ये separation layer जो है वो separate हो जाती है so middle lamella dissolutes and cells of abscission layer separate from each other now the pitiole remains attached to the stem only by vascular elements but soon detached by own weight or wind the protective layer is formed which protects the plant from injury अब यहाँ पर से ये layer तो separate हो गई है न ये protective layer अंदर के साइट बनती है और separation layer बाहर के साइट बनती है क्योंकि बाहर से ही तो separate होगा न प्लांट है तो अंदर के साइट इसको protection चाहिए तो protective layer अंदर के साइट बनती है अब यह protective layer यहाँ पर बनी है यह इसका main काम यह है कि यह plant को injury से बचाता है कि अगर leaf गिर रहा है तो उसकी विजए से stem को कोई भी damage नहीं होना चाहिए तो इसका यह इकाम है यह plant को protection प्रोवाइड करता है so it will protect the plant from further injury so this was the process of leaf abscission अब भाई हम leaf abscission पढ़ ही क्यों रहे है तो leaf abscission जो है उसका main काम है जो dead leaves होती है उनको eliminate करना जैसे कि आपने कभी कभी देखा भी होगा ना कि जैसे कोई leaf है हमें उसे गिरने से बचाना होता है तो हम उसके पर oxyn का spray कर देते हैं लेकिन अगर कोई plant है जिसके अंदर हम यह मानते हैं कि उसके हमें और growth करने हैं तो हम क्या करते हैं निचे वाली leaves को काट देते हैं तो उनको हम काटने की बजाए हम उन पर जो है जो oxyn है, cytokinin है, gibberlin है उनका तिनों का यही काम है कि हम leaf को गिरने नहीं देंगे तो अगर हम इन तीनों में से किसी का spray करेंगे तो leaf plant से detach नहीं होगी plant जो है वह as a tease रहेगा leaf जल्दी से खराब नहीं होगी लेकिन अगर हमें leaf को plant से अलग करना है तो हम stem के उपर spray करेंगे या फिर हम एक और काम कर सकते हैं कि हम Epsistic Acid Rethylene को spray अगर हम करेंगे leaves के उपर, only leaves के उपर तब भी leaves जो है वो Epsize हो जाएंगे अपने आप गिरने लगेंगी अगर अब हम सेचें की कैंची लेके काट देते हैं इन सब से बचाने के लिए हम स्प्रेय करना जादा प्रिफर करते हैं क्योंकि वह एक नैचुरल प्रोसेस होगा फिर और उसकी वज़े से प्लांट को कोई डैमेज नहीं होगा तो फिर हम क्या करेंगे Epsistic Acid Rethylene का स्प्रेय कर देंगे तो फिर पुरा प्रोसेस था लिए अबसेशन का आपके सबी डाउट्स क्लिर हो गए होगे बट स्टिल इप अपने डाउट्स पी देंगे इन देंगे इन ने कमेंट सेक्षिन थैंक्स वर वाचिंग